अपनी हिंदी की पुस्तक भी निकालो पेज नमबर 95 डेट लिखना है उपड़ आज हम लोग क्या सिखेंगे? ग्यव इसको क्या बोलते हैं? ग्यव ग्यव से ग्यानी ग्यानी मीन्स जो बहुत पढ़ालिका होता है ना उनको ग्यानी बोलते हैं तो ग्यव से ग्यानी नाव कम तो दे नेक्स पेज पेज नमबर 96 वर्ण को उसके शब्दों से मिलाएं अभी इसमें रेड कलर से कौन सा वर्ण लिखा है? ग्यव तो हमें जहां जहां ग्यव लिखा है उस वाले वर्ड पे शब्दों पे मैच करना है इसमें है ग्यव ये वाले वर्ड में नहीं है तो इसे मैच नहीं करेंगे हम यहां है येस तो मैच करना है हमें इसे फिर इसमें है येस तो इसे हम मैच करेंगे फिर इसमें है हाँ तो इसे भी हमें मैच करना है ग्यव से और इसमें भी है तो इसे भी हम मैच करेंगे Turn the page Come to page number 99 बिंदूओं को मिलाए और वर्ण में रंग भरे Now भी हमें gear कैसा लिखना है मैं बताएगे भी यह जो rotted line से वहां trace करना है पहले एक standing line करना है इस तरह से फिर एक slipping line थोड़ा सा curve करना है और उसकी tail बनानी है ठीक है? और उपर slipping line gear अभी नीचे trace करेंगे हम Standing line करना है Slipping line थोड़ा सा curve और tail करनी है उपर एक slipping line gear तो इस तरह से आपको copy down करना है Trace करके ठीक है यह page पूर कम्प्लीट करना है One more time I'll show you how to write gear एक standing line करना है यह second line से start करना है यह center बाला line है वहां से एक slipping line करना है ऐसे और curve करके tail करना है Gear से ज्यानी Standing line Slipping line और curve करके tail और उपर Slipping line Gear से ज्यानी Now हमारा पूर पूरा शर वर्ग चल रहा था हमारा राइड तो फिर्ट से एक बारे बेशन करेंगे शर से शलिगम शर से शट्कोर सर से सां हर से हतोरा शर से शत्रिय तर से त्रिशूल और आज हमने क्या तीखा Gear से ज्यानी तो इस तरह से हमारी Gear के बाद पूरी बॉर्ड रमादा Finish हो गई है तो आपको Curl से लेकर Gear तर लिखने की Practice करना है अब अपनी Hindi की Notebook निकालो उसमें Date लिखना है Say and Write Gear लिखना है और Gear लिखने की Practice करना है Standing Line Slipping Line तो दज़ा सा Curve करके तेव Gear तो इस तरह से आपको यह पूरा पेज अप्रीट करना है करना है